हेलो दोस्तों, तो आपका स्वागत है ad Jharkhand classes में। सुप्रभात। तो आज हम क्लास कराने वाले हैं, आज हम क्लास कराने वाले हैं, आज हम क्लास कराने वाले हैं nagpuri wyakaran set 4। ठीक है, set 3 का लंबा वीडियो चला गया है, लेकिन बहुत अच्छा अच्छा बात बोले हैं और क्वेश्चन भी हुआ है। ठीक है, उसमें समझा समझा कर बताया। लट्टू कौन तरह कर लिंग में आवेला? लट्टू कौन तरह कर लिंग में आवेला? जो लट्टू आता है कौन तरह कर लिंग में आवेला? तो जल्दी बताइए, कमेंट सेक्शन में जल्दी कमेंट करके बताइए कि लट्टू कौन तरह कर लिंग है के। तो ये लट्टू जो है क्या चीज़ है? हम बोले थे निर्जीव वस्तु को किस चीज़ में रखा जाता है, तो बेलिंग में, ठीक ना, निर्जीव वस्तु है, ठीक है, निर्जीव है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। तलवार, बलुआ, तीर, धनुष कौन लिंग है? तो ये सब निर्जीव है, यानी कि बेलिंग हो जाएगा। अरे ऐसे ही मछली संज्ञा के कौन लिंग कर खेजा में रखा जाएगा? मछली जो है किस चीज़ में रखा जाता है? इसमें तो जान है भाई, तो किस में रखते हैं? ये मछली का स्त्रीलिंग है। मछली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है, तो वो समझ के ये मत मान लीजिए कि ये स्त्रीलिंग है, ठीक ना, और ना ही पुल्लिंग है और ना ही बेलिंग है, जान है इसमें, ये उभयलिंग है। स्त्रीलिंग और पुल्लिंग दोनों है नागपुरी में। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक है, फुटबॉल में कौन लिंग माना जाला? फुटबॉल, फुटबॉल निर्जीव है, निर्जीव बेलिंग है, जो निर्जीव है बेलिंग मारिए। पेपला का अर्थ क्या होता है? पेपला मतलब क्या होता है? पेपला मतलब क्या होता है? जल्दी कमेंट सेक्शन में ये सब आपको सब कुछ बताया है wyakaran set में, आप जरूर से जरूर देखें। wyakaran जब पढ़ाएं तो पेपला तेपला सब बताएं कि पेपला का मतलब क्या होता है। ठीक है, एक दिन हम यही सबका क्वेश्चन हम पढ़ा ही देंगे नागपुरी में कि केकर माने अर्थ का होला, ठीक ना। चलिए, तो ये पेपला जो है उभयलिंगी है। अरे पेपला का मतलब क्या पता रहेगा तब ना, ये कमेंट करिए। अब आप लोग को हम बात भी कर रहे हैं कि आप लोग वीडियो देखिए तब ना पता चलेगा कि उस वीडियो में क्या है, तभी से हम नहीं बता रहे हैं। बहुत सारा कमेंट करके बताने के लिए क्यों बोल रहे हैं, वीडियो देखिए आपको पूरा समझ में आएगा। लोहा, तांबा, कांसा, सोना मन में कौन लिंग कर उदाहरण हके? सोना कौन, ये सब निर्जीव है, क्या है? तो देवल में से कोई नहीं, यानी कि कौन हो जाएगा? बेलिंग हो जाएगा। ठीक है, देवल में से कोई नहीं है, बेलिंग। नारी जात कर पहचान करे वाला कौन लिंग मानल जाएला? नारी जात कर कौन लिंग पहचान कराता है? नारी जात का कौन लिंग पहचान कराता है? तो स्त्रीलिंग का। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। लिंग कर विचार कौन तरह कर जिनिस में नहीं करल जाला? लिंग कर विचार कौन तरह कर जिनिस में नहीं करल जाला? तो ये कौन सा? बेजान वस्तु में, ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि इसमें बेलिंग होता है। बेलिंग का मतलब होता है कोई लिंग का उसमें कोई भागीदारी नहीं है। देवल में से कौन उभयलिंगी कर उदाहरण हके? तो जैसे देखिए नदी, पहाड़, किताब, ये सब तो का बेलिंग हो गया, यानी कि एक ही को बचा है खखरा, खखरा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए, नागपुरी में लिंग विचार कौन आधार पर होएला?
जान बेजान सजीव बेजान, ये यानी कि कौन? नागपुरी में लिंग विचार किस आधार पर होता है? तो सजीव के आधार पर होता है, जान बेजान के आधार पर देवल में से सौ भी हो जाएगा। वाक्य में लिंग कर बदलाव, लेकिन यहाँ अगर बोले तो यहाँ क्या हो जाएगा? ये सजीव ही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। हम लोग ना जानते हैं कि बेजान वस्तु के ये बोलते हैं, लेकिन सजीव होगा। सजीव जानते हैं तभी तो हम लोग निर्जीव जानते हैं जो वस्तु नहीं है। वाक्य में लिंग कर बदलाव से क्रिया पर क्या प्रभाव पड़ता है, ये क्वेश्चन हम करा चुके हैं कि लिंग कर बदलाव से क्रिया पर क्या प्रभाव पड़ता है, तो ये वाक्य में बदलाव नहीं होता है, वाक्य में कोई बदलाव नहीं होता है। नीति शब्द यानी संज्ञा कर स्त्रीलिंग रूप का बनी? नाती, सॉरी नीति नहीं है, नाती कर स्त्रीलिंग रूप का बनी? नतनी, नताइन, नाविन या नतियाइन। तो क्या हो जाएगा? सुपट शब्द लग रहा है बी, नतनी, नतनी या फिर नाविन, दोनों होगा। ठीक है, चलिए भगत कर सुपट स्त्रीलिंग, स्त्रीलिंग रूप कौन है के? भगत, तो क्या होगा? भक्ता, भक्तवाइन, भक्तिन, भक्ति, भक्ताइन। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए बितनी शब्द कौन संज्ञा कर स्त्रीलिंग है के? बितनी शब्द कौन स्त्रीलिंग रूप कर संज्ञा है के? तो चलिए देखते हैं बितनी मतलब क्या होता है। बितनी मतलब होता है बितनाहा। बितनी मतलब क्या होता है? बितनी मतलब होता है बितना। ऑप्शन नंबर डी, बितनाहा नहीं बितना। चलिए महतो कौन प्रत्यय लगाल के स्त्रीलिंग बनाया? महतो में कौन सा प्रत्यय लगता है? महतो में कौन सा हम प्रत्यय लगाते हैं? प्रत्यय मतलब क्या चीज? लास्ट वाला। उपसर्ग मतलब आगे वाला, उपसर्ग मतलब आगे वाला। ये सब एकदम मस्त तरीका से पढ़ाया है व्याकरण में। उपसर्ग मतलब आगे वाला, प्रत्यय मतलब पीछे वाला, ठीक ना। तो चलिए महतो में क्या, महतवाइन हम लोग बोलते हैं, इन नहीं हो, महतीन, हम्म, सुपर नहीं, महताइन ना, सुपर नहीं कर रहा, महतीन ना, महतवाइन, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। जे संज्ञा में नर चाहे मादा रूप कर पहचान नहीं होला उके कौन संज्ञा कहते हैं? बेलिंग कहा जाए। नर मादा कुछ ना, उसको तो क्या बोलते हैं? देखिए निर्जीव, सॉरी बेलिंग नहीं, उभयलिंगी बोलते हैं, जिसके दोनों में से नहीं पहचान होता है। ठीक है, देखिए क्या चीज़ है, दोनों में उसका व्यवहार किया जाता है तो वो उभयलिंगी होता है। बाघिन संज्ञा के प्रत्यय लगावे वाला स्त्रीलिंग बनायल जाए, तो बाघिन में कौन सा प्रत्यय लगाया जाता है, ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो बाघिन में कौन सा प्रत्यय लगाया जाता है? तो बाघिन में देखो आइन, धीन, इन या फिर ये वाला इन। देखिए ये वाला इन है कि ये वाला इन है, कैसे बताएंगे? तो छोटी ई की मात्रा देखिए कौन है, ये देखिए बड़ी ई है, तो बड़ी ई और छोटी ई में क्या अंतर है? बड़ी ई और छोटी ई में क्या अंतर है?
आप लोग बताइए। बड़ी ई जो है थोड़ा लंबा दूर तक ले जाया जाता है और छोटी ई शॉर्ट बोला जाता है, यही अंतर है। अब ये दीर्घ स्वर और ह्रस्व स्वर में भी देखिए अंतराल आ जाता है, ठीक ना। और दीर्घ स्वर ह्रस्व स्वर कितने कितने होता है ये भी बताइए। दोनों तीन तीन होता है, अब दोनों तीन तीन कौन होता है अब ये बताइए, ठीक है। चलिए तो ये सड़सठ का हो जाएगा, क्या हो जाएगा? बी, ई वाला इन है ना, ई, ई वाला नहीं है, ई है। चलिए बरद, बरद सब कर सुपर स्त्रीलिंग शब्द कौन है के? बरद, तो बरद कर क्या हो जाएगा सुपर? गाय, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। बैला शब्द कर सही स्त्रीलिंग रूप कौन है के? तो बैला का क्या हो जाएगा? बैली। देवल में से कौन पुल्लिंग शब्द कर उदाहरण है के? देवल में से कौन पुल्लिंग शब्द कर उदाहरण है के? तो पुल्लिंग शब्द कौन सा है? ओसैर, कटौरी, अड़िया, हंडिया। तो अड़िया जो है ये क्या है? स्त्रीलिंग है। चलिए शब्द में, शब्द के जे रूप से कोनो संज्ञा कर एक चाहे एक से बेसी संज्ञा कर जानकारी मिलेला उसको क्या कहते हैं? तो उसको वचन कहते हैं। क्या कहते हैं? वचन कहा जाता है, यानी कि उसको बहुवचन कहते हैं, एक वचन कहते हैं, ऐसे ना कहते हैं। एक से ज़्यादा संख्या का बोध होता है तो उसको बहुवचन कहते हैं, ठीक है। चलिए एक ठो संज्ञा कर ज्ञान करवाए वाला पद के का कहल जाला? अरे जो एक, एक वस्तु का जो बोध कराता है उसको एक वचन कहते हैं, और जो एक से अधिक वस्तु का बोध कराता है उसको क्या कहते हैं? बहुवचन कहते हैं, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा? बहु एक वचन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। nagpuri wyakaran में वचन कर कै ठो भेद आहे। अब देखिए वचन कितने प्रकार के होते हैं व्याकरण में, ये आपको व्याकरण का क्लास में हम करा चुके हैं। इसके बावजूद भी यहाँ हम बता रहे हैं कि व्याकरण के कितने भेद होते हैं, तो दो ही भेद होता है। कौन कौन सा? वचन का एक वचन और बहुवचन, ठीक ना। बहुवचन में कौन कौन सा शब्द जुट-, जोड़ा जाता है ये आप जल्दी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए। मन कहाँ लगता है, आगे लगता है कि पीछे लगता है? सब जो है आगे लगता है कि पीछे लगता है, जल्दी बताइए। यानी कि हमारे मने सब लोग, ये सब आगे लगता है मन कि पीछे लगता है, जल्दी बताइए। सब आगे लगता है कि पीछे लगता है, एक लिख कर जल्दी बताइए, ठीक है। संज्ञा शब्द में मन प्रत्यय जोड़ल से कौन वचन बनेला? संज्ञा शब्द में मन वचन, मन प्रत्यय जोड़ल से कौन वचन बनेला? तो कौन वचन बनता है? तो मन जोड़े से बहुवचन। अब आगे जोड़ल जाला कि पीछे, ये भी बताइए, तो बहुवचन होता है, ऑप्शन नंबर डी। मोय शब्द कर बहुवचन रूप का होइला? मोय शब्द का बहुवचन रूप का होता है? तो मोय यानी कि हामिन, हमरे मन और हमरे मने, यानी कि इसमें सब हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। संख्यावाचक विशेषण में कौन प्रत्यय लगाए के लिए बहुवचन का रूप बनेला?
संख्यावाचक में हम लोग क्या बहुवचन लगाते हैं? मन या मने या फिर क्या लगाते हैं? तो इसमें देवल में से कौन है? एक जोड़ा शब्द कौन तरह कर वचन का रूप होके? एक जोड़ा शब्द, एक जोड़ा, तो एक जोड़ा क्या है? अरे एक से ज़्यादा है ना तो बहुवचन हो गया, ठीक है। एक वचन से बहुवचन बनाए पर शब्द का रूप में बदलाव आवेला। तो शब्द का रूप में बदलाव आता है तो क्या हो जाता है वो? एक वचन से बहुवचन बनाए पर शब्द का रूप में बदलाव आवेला, बदल जाएला, नहीं बदलाव आवेला, तनी मनी बदलेला, एकदमे बदल जाएला, यानी कि नहीं, नहीं बदलता है, ठीक ना। एक वचन से बहुवचन। मन शब्द का व्यवहार कौन अर्थ में होएला? तो मन शब्द का व्यवहार कहाँ होता है? दिल, बुद्धि आदि आदि में, तो सब है, ठीक है। उत्तम पुरुष वाचक सर्वनाम में कौन प्रत्यय लगाए के लिए बहुवचन बनायल जाला? तो कौन उत्तम पुरुष वाचक सर्वनाम में प्रत्यय लगाने के बाद बहुवचन बन जाता है, तो ये हो जाता है इन, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। एक छोड़ी के हमरे कन्हैया बनाए खोजत रही, वाक्य में एहे कौन तरह का सर्वनाम हके? एहे कौन तरह का सर्वनाम हके? तो ये है निश्चयवाचक। एहे मतलब जो निश्चय, जो निश्चित करता हो कि इसी को उठाना है, इसी को खाना है, that's mean निश्चितवाचक सर्वनाम, ठीक है। जे जड़ी बूटी जे बुनी से काटी, जे बुनी से काटी, देखिए जे से का यूज हो गया, जे से का, जे बुनी से काटी मतलब जो जे जैसा करेगा वो वैसा पाएगा। जे से कौन तरह, तो संबंधवाचक है, ऑप्शन नंबर ए फर्स्ट में ही आ गया। केहू घर आवी सेले मोय ओगैर रहमु का, वाक्य में केहू कौन तरह का सर्वनाम है? केहू, तो यहाँ सवाल बोधक वाचक है, ये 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 डायरेक्टली बता रहा है, नहीं नहीं केहू सवाल नहीं है, क्वेश्चन नहीं पूछ रहा है, ये अनिश्चय, केहू मतलब कोनो आ रहा है, यानी कि अनिश्चयवाचक हो जाएगा। ऊ छोड़ा बड़ा भकुआ है मतलब भकलोल है, तो ऊ कौन तरह का सर्वनाम आए? ऊ, तो ये कौन सा सर्वनाम है? तो ये पुरुषवाचक है, अनिश्चयवाचक है, संबंधवाचक है, निजवाचक, यानी कौन सा वाचक है? तो पुरुषवाचक है, ऑप्शन नंबर ए। गृह कौन तरह कर शब्द कर उदाहरण है? देखिए अगर गृह, देखिए गृह जो संस्कृत जैसा लगता है उसको क्या बोलते हैं? अरे सब कुछ इतना मस्त बताया है ना व्याकरण में, व्याकरण में इतना गर्दा से बताया है ना कि आप क्या याद कीजिएगा। व्याकरण एक बार पाँच घंटा क्लास कर लीजिए, उसके बाद देखिएगा। गृह जो संस्कृत का उच्चारण उसको तत्सम बोलते हैं और जो हिंदी में होता है उसको तद्भव बोलते हैं। तो गृह अगर यहीं घर रहता तो यह क्या बोलते हैं आप? ये बोलते हैं, ठीक है, लेकिन तत्सम है। गृह यानी संस्कृत जैसा उच्चारण आ रहा है तो तत्सम है। देशज जो जैसे कि लोटा, थरिया, ऑफिस विदेश शब्द ऑफिस। साबुन कौन तरह का शब्द है? साबुन कौन तरह का शब्द है? तो ये क्या है? देशज, सबुनिया लाओ रे। नमक कौन तरह कर शब्द कर उदाहरण है? विदेशज, देशज, तद्भव, तत्सम।
<clears throat> चलिए, तो ये कौन सा हो जाएगा? विदेशज शब्द है, ऑप्शन नंबर ए। जादू कौन तरह कर शब्द कर उदाहरण है के? जादू कौन शब्द, कौन तरह कर शब्द कर उदाहरण है के? तो ये हो जाएगा देशज, option number A. Next question, बूदा शब्द कर समानार्थी शब्द का हके? बूदा मतलब क्या होता है और इसका समानार्थी शब्द क्या होता है? अब इसका हम समानार्थी बताएंगे तो आप इसका उल्टा बताइएगा और उल्टा कमेंट सेक्शन में करके बताइएगा, ठीक ना। तो क्या हो जाएगा बूदा शब्द का? बूदा मतलब होता है बड़ा पेड़, गाछी, और गाछी कर बूदा शब्द का समानार्थी मतलब कि गाछी, गच्छ, ठीक है ना। अब इसका विलोम क्या होगा जल्दी कमेंट सेक्शन में करके बताइए। गणित शब्द कर समानार्थी शब्द है के? गणित शब्द कर समानार्थी शब्द क्या है के? मतलब जो मिलता जुलता शब्द कौन सा है? तो हिसाब। गरुआ शब्द कर समानार्थी शब्द क्या है? समानार्थी मतलब ये समानार्थी पूछ रहा है, विलोम नहीं पूछ रहा है, याद रहे। क्या गरुआ, यहाँ गुरुआ नहीं पूछा है, नहीं गुरु पूछा है। देखिए गरुआ नहीं पूछा है, गुरुआ नहीं पूछा है, ना गुरु पूछा है। यहाँ देखिए गरुआ है, गरुआ मतलब क्या होता है? गुरु, गरु ना गेरुआ ना बोझ। ए, गरु लागत बारे, ये, ये धान के बोझा बड़ी गरु लागत बा। गरु मतलब होता है वो गरु, बच्चा वाला गरु नहीं, भारी वाला गरु। मुरुख खाए वाला आदमी ले कौन शब्द कर व्यवहार हो जाला? तो जो बहुत खाता, मूर्ख मतलब होता है बहुत खाने वाला, बहुत अधिक खाने वाला आदमी को क्या कहते हैं? खौड़ाहा, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। नेक्स्ट, तिहगर जनाना, तिहगर जनाना मिल जाए तो घर अन्न धन से पूर जाए। तिहगर, तिहगर जनाना मिल जाए तो घर अन्न धन से पूर जाए, ये क्या, क्या चीज़ है? तो ये है विशेषण। क्या है? तिहगर बता रहा है विशेषण, जनाना का विशेषता बता रहा है, तो ये क्या चीज़ है? क्रिया विशेषण, जो क्रिया का विशेषता बताता है। गंगा भार, गंगा भार भार पानी बहुत है, वाक्य में गंगा कौन तरह कर संज्ञा आ गई? तो गंगा से क्या एक व्यक्ति का बोध होता है, न कि पूरा गंगा का। ये कोनो पूरा नदी का नहीं है, सिर्फ गंगा का ही है। तो ये क्या चीज़ होगा? तो व्यक्तिवाचक संज्ञा होगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। 95 नंबर क्वेश्चन चलते हैं। मोके इम्तिहान लिखे कर जरूरत न के, ई वाक्य में मोके कौन तरह कर सर्वनाम कर उदाहरण हके? तो मोके क्या है? तो मोके पुरुषवाचक संज्ञा कर उदाहरण हके। निःशब्द, निह जो निःशब्द शब्द कर उल्टा कौन शब्द कर व्यवहार होला? निःशब्द, निःशब्द, निःशब्द कर उल्टा कौन व्यवहार होता है? निःशब्द कर उल्टा निःशब्द, हल्ला, चुपचाप, मोटियाई के, निशब्द, मतलब बोलने लायक नहीं। उल्टा शब्द का होई तो गुल होई, गुल। निशब्द मतलब कुछ ना, चुपचाप मटियाई के, लेकिन अगर उल्टा पूछ लेबा वो तो उल्टा का होई तो गुल होई, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। बेवकूफ यानी बेवकूफ कर उल्टा का हके, बेवकूफ, तो बेवकूफ कर उल्टा चंट आहे। क्या है चंट, ऑप्शन नंबर सी। चीची शब्द कर समानार्थी का हके, चीची मतलब क्या होता है, चीची मतलब होता है छोट फर, मतलब क्या बताए, बड़ा एगो खीरा है लेकिन ओकर छोटा एगो चीची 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 लगा रहता है, उसको छोटा फर कहते हैं, खीरा। गुरु घंटाल शब्द केकर ले इस्तेमाल करल जाएला, गुरु घंटाले हुए कारे, तो ये का कहा जाता है, तो ये भकुआ यानी भकलोल आदमी को, बोका, बोका तो जानते ही होंगे, भकलोल ये भी जानते ही होंगे, तो यही सबको क्या बोला जाता है, गुरु घंटाले हुए का। <coughs> गोबर गणेश, एकरो मतलब वह हाल बा, मतलब कि बुद्धिहीन होना, गोबर गणेश एकदम भकलोले हुए का है, यो बुद्धिहीन होना। चलिए दोस्तों, तो आपका ये 50 mcq set खत्म हुआ, set wyakaran set 4 का। चलिए तब हम स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट क्या करेंगे, ख़त्म होता है, और आपका कल या परसों पक्का आ जाएगा mcq जो लोक साहित्य का होगा, बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन होगा। चलिए क्लास को यहीं बाय बाय कहते हैं, और दोस्तों को ये शेयर ज़रूर करिएगा, अच्छा लगे तो कमेंट लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि अगला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हम बता रहे हैं आपको एक चीज़, नोटिफिकेशन इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो को कट मत कीजिएगा। बनकेवरा भाग 1 जो है मैंने क्लास लिया है, उससे 20 से 25 क्वेश्चन आने वाला है, 20 से 25 क्वेश्चन। हम टोटल पोएम का हिंदी के साथ ये भी बता दिए हैं कि कैसे क्वेश्चन आएगा, किस प्रकार का क्वेश्चन पूछेगा। टोटल 7 से 8 प्रकार का क्वेश्चन पोएम से पूछता है, वो सब हम आपको बता दिए हैं, तो वो क्वेश्चन जरूर कर लीजिएगा। शॉर्ट नोट्स बनकेवरा भाग 1 का शॉर्ट नोट्स हम सब तैयार किए हैं, सब कहानी का, उसको देख लीजिएगा एग्जाम में जाने से पहले, अभी भी पढ़ सकते हैं। वो पूरा कहानी का शॉर्ट नोट्स है, पूरा कहानी आपको सिर्फ 5 मिनट में याद दिला देगा, ठीक ना। तो ये सब आपको ध्यान देना है। 45 मिनट में आपका पूरा आंगन है, समझ लीजिए, 45 मिनट आपका पूरा कहानी का एकदम रिवीजन हो जाएगा। अब आपको क्या चाहिए, ठीक है। अब देखिए बनकेवरा भाग 1 हो गया। बनकेवरा जो है, ये जो व्याकरण है, nagpuri wyakaran, nagpuri wyakaran जो है, व्याकरण का क्लास 5 घंटे का है, ठीक ना। ये कर लीजिएगा। nagpuri wyakaran से भी 20 से 25 क्वेश्चन पूछने वाला है, 20 क्वेश्चन पक्का व्याकरण से पूछेगा, ठीक ना। 5 घंटे का व्याकरण क्लास है और 5 घंटे का व्याकरण क्लास का set है, केवल set 5 घंटा का। तो ये 10 घंटा का क्लास कीजिएगा ना तो आपका 20 गो क्वेश्चन में है ना क्लियर हो जाएगा, 20 से 25 क्वेश्चन। तो वहाँ 20 से 25 क्वेश्चन हुआ और यहाँ 20 से 25 क्वेश्चन हुआ, यानी कि आपका 50 क्वेश्चन क्लियर हो गया। आप एकदम 50 में तो एकदम 45 से तो एवं मारिएगा, एकदम एकदम टाइट होकर मारिएगा। अच्छा से वीडियो देख लीजिए, because short note से एकदम ईजी भाषा में पढ़ाए हैं, हिंदी में पढ़ा दिए हैं, ठीक ना। और देखिए आपका लोक साहित्य से 25 से 30 क्वेश्चन रहेगा, ठीक ना। 25 से 30 क्वेश्चन लोक साहित्य से रहेगा। लोक साहित्य का हम क्या मैराथन, महा मैराथन क्लास 3 घंटा का लिए है, जो लोक संगीत ये सब सब कुछ है उसमें, लेकिन mcq नहीं है, तो वो क्लास कर लीजिए। महा मैराथन क्लास का 3 घंटे क्लास है, वो क्लास कर लीजिए। और mcq 2 दिन के अंदर आने वाला है, mcq 3 से 400 क्वेश्चन का रहेगा, एक भी क्वेश्चन बुक से नहीं छूटने वाला है, ठीक ना, एक भी क्वेश्चन। तो लोक साहित्य का जितना भी क्वेश्चन आएगा यही mcq से आएगा, because ये बुक का पूरा निचोड़ है mcq। बुक का एकदम लगातार सीरियल वाइज हम किए हैं, बुक का mcq बनाए सीरियल, सीरियल वाइज जो भी mcq बन सकता था। इसलिए ध्यान से चैनल को सब्सक्राइब और सेट कीजिए। यानी कि आपका वहाँ 50, ये देखिए 50 यहाँ हो गया, 50 यहाँ और यहाँ 25 से 30 क्वेश्चन, 50 प्लस 30 मान लीजिए लोक साहित्य से, यानी कि 80 क्वेश्चन आपका एकदम क्लियर, एकदम कोई नहीं रोक सकता है 80 क्वेश्चन, ठीक ना। 80 नंबर ऐसे ही लाइएगा। और अपने से कुछ नहीं पढ़ रहे हैं क्या? और टोटल नागपुरी तो हम पढ़ाइए दिए हैं, टोटल नागपुरी के उसमें भी 20 नंबर क्वेश्चन है, जैसे लोक साहित्य, साहित्यकार और साहित्य, इसमें भी 4-5 क्वेश्चन आएगा ही। देखिए कवि का नाम, ये सब आपको सब ध्यान देना है। तो बहुत सारे नागपुरी क्लास ले चुके हैं, तो ये भी आपका 20 में से कम से कम तो 10 कवर हो जाएगा, 10 क्वेश्चन। तो 80 प्लस 10, हम ये आपको बहुत दिन से बताना चाह रहे थे, ये बहुत ज़रूरी है। 80 प्लस जो 10 है आपका, मतलब 90 क्वेश्चन एकदम मार के आइएगा, कंफर्म कहते हैं। अच्छे से क्लास कर लीजिए टोटल, ठीक ना। धन्यवाद watching for AD Jharkhand classes. PDF के लिए संपर्क करें, और ऐप भी आने वाला है, जल्द में ही ऐप आने वाला है, ad Jharkhand classes का ऐप आने वाला है, उस पर आप ऐप को डाउनलोड कीजिए, अच्छा होगा। 8863884281। चलिए धन्यवाद।